हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेक टू माई चैनल फ्रेंट्स आज हम आपको 3-4 येर बेबी के लिए बहुत ही प्यारा सा जम सूट बनाना सिखा रहे हैं इसके लिए हमने 75 सेंटीमिटर क्लोथ लिया है ये दो पीस हमने योग के लिए लिये हैं जिसकी लेंद 18 इंच है और चोड इंच का और लेंध में इसको 2 इंच कर देना है ये आर्म होल की लेंध हमने 2 इंच ली है अब हम इसको चकोर कर देते हैं और आर्म होल में गोलाई कर देते हैं नेक की लेंध हम 1 इंच लेते हैं और इसको ऐसे गोलाई करते हुए उपर तक मिला देते हैं यहां से हम फिटि ये देखिए ये दो पीज हमने शोट के लिए ले लिये हैं जिसकी लेंद 12 इंच है और चोड़ाई में ये 20 इंच है अब हम इसको डबल कर लेते हैं फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई है अब ये देखिए इस साइड से भी हमारा जुड़ा हुआ हिस्सा है इस साइड से भी जुड़ा हुआ हिस्सा है यहाँ पर जो एक्स्ट्रा फैबरिक है वो हमारा इस पर यहाँ पर निशान लगा देते हैं ये टू इंच का हमारा बचा हुआ फैबरिक है और length में आसन को हम 8 इंच रखते हैं चोड़ाई में 2 इंच रखते हैं ऐसे करते हुए यहाँ पर चकोर निशान लगा लेते हैं अब हम यहाँ पर गोलाई कर लेते हैं मोहरी पर हमें 2 इंच का निशान लगाना है और गोलाई करते हुए इसको उपर तक मिला लेना है अब हम इसकी कटिंग कर देते हैं फ्रेंट्स इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ये देखिए दोनों पीस यहाँ पर हमारे कटकर शोट के भी और योग के भी ऐसे हो गए हैं ये हमने रेब की पट्टी लिए है आर्म होल में लगाने के लिए और इसी में हमें स्टेप बनाएंगे इसकी लेंद 19 इंच है फोर पट्टी हमने लिए है और थोड़ी सी पाइपिन और एक्स्ट्रा हमें लेनी है ये हमने फ्रिल के लिए एक फेब्रिक लिया है जिसकी चोड़ाई टू इंच है अब हम इसको बारिक सा फॉल्ड कर लेते हैं ये हमने यहाँ पर फॉल्ड कर लिया है इसको अब हमें इस जंगे इसमें बारिक बारिक सी चुणनटे डालनी है आप चाहे तो इसमें धागे की चुनटे भी डाल सकती है चुनटे डाल कर हमें इसको नेक के बराबर अपने कर लेना है ये देखिए हमारा फ्रील यहाँ पर तयार हो गया है अब हम अपना योग लेते हैं और इस पर नेक पर रखकर इसको लगा देते हैं अब हमें यहाँ पर इसकी रोंग साइड पर पाइपिन को रखना है और राइट साइड पर पलटना है पाइपिन यहाँ पर हम थोड़ी सी चोड़ी बनाएंगे इसका अंदर का पाइपिन का फेब्रिक हमें कट नहीं करना है ऐसे ही दो बार फॉल्ड करके इसको इसके उपर एक सिलाई लगा देनी है और अंदर की जो सबी सिलाई आई हुई है वो इस पाइपिन के नीचे की साइड को हमें दाब देनी है ये देखी पाइपिन हमाई लगकर तयार हो गई है अब यहाँ पर आर्म होल में हम इसके पाइपिन लगा लेते हैं इसको हलका सा हमें खीचना है जाद नहीं गीजना है आर्म होल में हमने पाइपिन लगा लिए अब उपर की साइड से हम दोनों तरफ से कपड़े को फोल्ड करते हैं पाइपिन को और इसके उपर सिलाई लगा लेते हैं एक साइड पर हमें इसकी सिलाई लगानी है एक साइड ऐसे ही रहने देनी है आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी हमारी ये स्टेप बनकर तयार हो रही है इसी स्टेप में हमारी नीचे की आर्म होल भी तयार हो गया है दूसरी साइड में भी हमें ऐसे ही पाइपिन लगानी है इस साइड में पाइपिन को हम उपर की साइड से रख कर लगाते हैं यहां से हम फॉल्ड कर लेते हैं और इस पर एक सिलाई लगा देते हैं दोनों साइड से फॉल्ड करते हुए हम इस स्टेप को भी तयार कर लेना है ऐसे ही हमें अपनी बेक साइड की स्टेप भी तैयार करनी है उसमें सिर्फ फ्रिल नहीं लगाना है बेक साइड में ये फ्रिल हम सिर्फ फरंट साइड में लगा रहे हैं ये देखिए हमारा योग तैयार हो गया है बेक साइड का भी हमने ऐसे ही तैयार कर लिया है ये देखिए 4 उपीस लुपी हमारी तैयार हो गई है डोरी को हमें बीच से बारिक सा करना है इस टेप को अपनी और इसको यहां से पक्का करते हुए निचे तक इस पर सिलाई लगा देनी है अब हम इसको पलट लेते हैं ऐसे ही हमें सभी डोरियों में इस टेप में अपने लुपी लगा कर तैयार करना है अब हम इसको डबल करके यहां पर रख लेते हैं और साइड में फिटिंग की सिलाई इस पर लगा देते हैं इस सिलाई को हम डबल कर देते हैं कि दूसरी साइड से भी हमें सिलाई को अपने ऐसे ही लगा कर तयार करना है योग हमारा तयार हो गया है ये देखिए कितनी प्यारी साय है ये बैठ गया है अब हम नीचे की शोट लेते हैं और इस पर आसन पर सिलाई लगा लेते हैं एक सिलाई यहाँ पर हम और लगा लेते हैं दूसरी दरफ के आसन पर भी हमें डबल सिलाई लगा कर इसको तयार कर लेना है अब यहाँ पर हमें हलकी हलकी सी चुन्नटे डाल देनी है यह हम मोहरी में चुन्नटे डाल रहे हैं मोहरी में भी चुन्नटे डालकर हम पाइपिन लगाएंगे ये देखिए हलकेलकी से हमने यहाँ पर चुन्नटे डालकर मोहरी को अपनी तयार कर लिया है अब हम ये पाइपिन लगाते हैं हमें ये शोट के उल्की साइड पर लगानी है अब इसको उपर की साइड को फोल्ड करते हैं और इसके उपर एक सिलाई लगा लेते हैं सभी फैबरिक जो हमारा अंदर की साइड का है वो इसी पाइपिन के नीचे की साइड को हमें दाब देना है ये देखिए फ्रेंज पाइपिन हमाई लगकर तयार हो गई है और चुटनटे 20 में डाल दी है हमने इस साइड का मोहरी भी हम ऐसे ही तयार कर लेते हैं दोनों मोहरी यहां पर हमने तयार कर ली है हम मोहरी को मिला लेते हैं और यहां पर आसन पर सिलाई लगा लेते हैं यह हम नीचे के शोट के नीचे के आसन पर सिलाई लगा रहे हैं यहां से हम पक्का कर देते हैं अब इस साइड से भी हमें पक्का करके इसके उपर एक सिलाई लगा देनी है अब हम दोनों शोट के हिस्से को मिला लेते हैं और यहां पर हलका सा कट लगा लेते हैं जिससे हमें इसकी बीच की साइड का पता चल जाए अब हमने अपना योग लिया है इसको शोट के अंदर की साइड को डाल देते हैं यह देखिए हमने यहां से यह मिला दी है अब हम इसको यहां से एक दूसरे से मिला लेते हैं और इस पर यहां पर बीच में सिलाई लगा लेते हैं यहां पर हमने सिलाई लगा कर इसको तयार कर लेना है यहां पर हमने सिलाई लगा दी है यह जम सूट हमारा तयार हो गया है अब हम इसमें बीच में लास्टिक डाल देते हैं यह 22 इंच की हमने लास्टिक लिए है इसमें बीच में हम निशान लगा देते हैं और यहां पर लास्टिक को हमें जादा नहीं कीचना है जहां तक निशान लगाया है हमने वहां तक हमारी दूसरी साइड तक वो लास्टिक आने चाहिए इसके बाद का हिस्सा हमारा दूसरी साइड आ जाएगा यह देखिए फ्रेंट्स लास्टिक यहां पर हमाई लगकर तयार हो गई है और कितना प्यारा सा हमारा जंप सूट बन कर तयार हो गया है बेबी की फिटिंग के हिसाब से हम ऐसे उसको बान देते हैं फ्रेंट्स हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेयर और चैनल को सबस्क्राइब करना मत बूलिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में ने ने डिजाइन के साथ अब तक के लिए बाद